कोटनूर डी ग्राम में जो घटना घटी है डक्टर बाबा सहर वंबरिकर के प्रतिमा का जो अब्मान हुआ है उसको खंडन करते हुए कल 24 जनवरी दो हजार चोविस को भारती अधरिक पैंथर के और से खीले के खीले से होते हुए अमबेड कर चोग तक प्रतिवटना रैली निकाला जा रहा है है उस रैली में वस्वकल्यान के तमाम अवाम को मैं गुजारिश करता हूँ और वस्वकल्यान के तमाम दलीद पैंथर के कारे करता हूँ को मैं गुजारिश करता हूँ कि इस कारे करम में इस प्रतिवटना रैली में ज्यादा से ज्यादा संके में उपस्तितों के इस रेली को ये शेश्विए बनाएं क्योंकि कई सालों से हर तालुके में हर शहर में आपके सपने हमारे अपने नियू उश्व जोपर्स प्राइव दिमिल्टे कमपनी जब तक इस घटना को जो अंजाम धिये हैं जो द्रोही है इस मूर्ति को जो अमान करा है उस द्रोही को जब तक पनिश्मेंट नहीं मिलता उसको गिरफतार करके सिक्षा नहीं मिलती जब तक उसको सजा फासी की सजा नहीं होती तक ये संगर्स जारी रहेगा उस उस वज़े से कल 24 जनवरी दो हजार 24 को भारती अदलित पैंतर के और से इस प्रतिबटना रैली का अविजन करे है और इस प्रतिबटना रैली में तमाम बस्तो कल्यान के अवाम और जनता को मैं गुजारिश करता हूँ ज्यादा से ज्यादा संक्याम में उपर्स थी तो के इस रैली को भिश्रश भी बनाए और ये रैली अम्बेड कर्चोक जाने के बाद तैसिलदार के मुखांतर करनाटक के मुख्य मंत्री जी को मनिवी पत्र भेजा जाएगा और ये कल ठीक बारा बजे खिले से ग्यारा बजे से रैली का शुरुवात हो जाएगा ज्यादा जल्द से जल्द एक दो बजे के अंदर इस रैली को खतम करके मनिवी पत्र दिया जाएगा और तमाम बश्वकल्यान के भाईयों से और एक बार गुजारिश करता हूँ इस रैली को शुरुष बनाने के लिए आपकी उपस्तित प्रात्नी है बोलके मैं आपको निवेदन करता हूँ जै भीम स्लावलेकूम जै करना तक